Good morning student. बेटा your next topic is product of coal. इससे पहले हम डिस्कस किया था कि कोल क्या होता है, कोल को कैसे हम ऑब्टेन करते हैं और क्या यूजेस हैं। अब बेटा हम डिस्कस करेंगे कि कोल के प्रोडक्ट क्या हैं। तो बेटा जो कोल है इसके वेरियस प्रोडक्ट हैं, डिफरेंट प्रोडक्ट हैं। जब हम इसको कूल करते हैं, सॉरी हीट करते हैं in the absence of air, मतलब हवा की एब्सेंट में, तो various useful product obtained by the processing the coal by heating in the absence of air. जब एयर हवा की एब्सेंट में जब इसको हीट करते हैं तो हमें क्या है कि बहुत सारे डिफरेंट जो प्रोडक्ट हमें प्राप्त होते हैं। लाइक फॉर एग्जांपल के लिए जैसे कोल गैस है, नंबर वन कोल तार है और कोक है। ये क्या है बेटा, इसके प्रोडक्ट हैं बेटा, ठीक है। अब ये जो हमारे प्रोडक्ट जो हमें ऑब्टेंड हुए हैं कोल से, तो जैसे coal gas, coal tar and coke, तो इनको कहते हैं हम बेटा प्रोडक्ट ऑफ कोल। क्लियर बेटा? अब हम डिस्कस करेंगे one by one. Number one is है कोल गैस और नंबर टू कोल तार और नंबर थ्री कोक। तो नंबर वन है बेटा हमारा कोल गैस। तो कोल गैस क्या है बेटा? Coal gas is a gaseous fuel, मतलब वह ईंधन है which is obtained by strong heating of coal in the absence of air. जो हवा की एब्सेंस में बहुत स्ट्रोंगली जब इसको हीट किया जाता है तो हमें क्या है, गैसेस ईंधन प्राप्त होता है। During the process of coal to get coke, जब हम कौन सी प्रक्रिया के दौरान, जब हम कोल से कोक प्राप्त करते हैं, ठीक है, किसकी एब्सेंट में, in the absence of air, ठीक है बेटा, तो स्ट्रोंगली इसको हम हीट करते हैं तो हमें क्या मिलती है, गैसेस फ्यूल। तो इसको कहते हैं हम बेटा कोल गैस। अब जो बेटा कोल गैस है बेटा, ये मिक्सचर है, किस किस का मिक्सचर है, मीथेन एंड हाइड्रोजन गैस का मिक्सचर होता है बेटा ये, ठीक है बेटा, किस किस का, मीथेन एंड हाइड्रोजन गैस का ये मिक्स है। एंड कुछ अमाउंट इसकी कार्बन मोनोऑक्साइड की होती है, किसकी होती है, कार्बन मोनो, मेनली मिक्सचर होता है ये मीथेन का और हाइड्रो हाइड्रोजन का, और कुछ अमाउंट इसकी बेटा कार्बन मोनोऑक्साइड की होती है। क्लियर बेटा? अब क्या है कि all gases present in the coal gas, ठीक है, जितनी भी गैस हैं कोल गैस में प्रेजेंट होती हैं और can burn to produce heat, और उनको हीट गर्म करने पर, स्ट्रोंगली हीट करने पर हम उसको ऑब्टेंड करते हैं। Due to which coal gas is excellent fuel, क्यों, क्योंकि ये बहुत अच्छा, बहुत एक्सलेंट ईंधन है ये बेटा, ठीक है बेटा। अब जो ये कोल गैस है इसका यूज़ हम बेटा इंडस्ट्री में यूज़ में करते हैं, ठीक है, और कोल और कोल प्रोसेसिंग प्लांट होते हैं जो उनमें हम इसका यूज़ करते हैं। ठीक है बेटा, अब क्या है कि ये क्या है कि इट, इसको हम good amount of light, light की अच्छी प्रकाश के लिए भी हम इसका यूज़ करते हैं। ठीक है बेटा, अब क्या है, it is coal gas has also been use for lighting purpose, lighting purpose के लिए इसको हम यूज़ करते हैं। और इन एंशिएंट टाइम, ठीक है बेटा, तो इन द पास्ट टाइम ये मीन्स प्राचीन काल में या पहले जो हमें कोल गैस थी, तो बेटा फर्स्टली इसको कहाँ यूज़ करता है, लाइटिंग स्ट्रीट के पर्पज़ के लिए यूज़ करते थे प्राचीन काल में। और सबसे पहले बेटा इसको फर्स्ट टाइम जब इसको यूज़ किया था तो इसको लंदन में यूज़ किया था, लंदन जो इंडस्ट्री वो सॉरी स्ट्रीट है, गलियों में लाइटिंग पर्पज़ के लिए यूज़ किया था। इसको क्या था बेटा 1810 में। फिर इसके बाद 1810 के बाद इसको हम लाइटिंग पर्पज़ के लिए ही स्ट्रीट में इसको यूज़ किया था न्यू न्यूयॉर्क में। न्यूयॉर्क में इसको यूज़ किया था बेटा अप्रोक्स 1820, यानी कि 1820 में यूज़ किया था। ठीक है, तो बेटा यह है हमारा कोल गैस। अब नंबर टू आता है बेटा हमारा कोल तार। कोल तार क्या होता है बेटा, जो कोल तार है is a thick black, मतलब एक हल्का हल्का मोटा मोटा और ब्लैक काला लिक्विड होता है, और हैविंग अनप्लीजेंट स्मेल, जो इसकी स्मेल होती है यानी कि अच्छी नहीं होती, अप्रिय होती है, अच्छी नहीं होती मीन। ठीक है, which is obtained by heating coal in the absence of in the absence of air. जो हमें कोल है उसको बहुत ज़्यादा स्टिंग हीट करने पर हम इसको प्राप्त करते हैं और हवा की एब्सेंट में। ठीक है, क्या है बेटा, ये एक ब्लैक और थिक लिक्विड होता है और इसकी जो स्मेल होती है अनप्लीजेंट होती है, और इसको कब ऑब्टेन करते हैं, जब हम इसको हीट करते हैं in the absence of air में। तो ये होता है बेटा हमारा कोल तार। ठीक है बेटा, अब जब कोल तार है बेटा, ये हमारा क्या है कि मिक्सचर है किसका, लगभग अप्रोक्स टू हंड्रेड कार्बन कंपाउंड, कितने का, 200 कार्बन कंपाउंड का क्या है बेटा, मिक्सचर है। अब जो ये यूजफुल कार्बन जो कंपाउंड है बेटा हमारे, यूजफुल जो कंपाउंड जो हमारे कोल तार में प्रेजेंट हैं, जैसे इसमें इंक्लूड है, जैसे बेंजीन है, नेफ्थलीन है, फिनोल है, एनिलीन है, ये इसमें बेटा प्रेजेंट होते हैं। ठीक है बेटा, अब जो ये, अब इसका जो यूज करते हैं हम बेटा कोल तार का, starting material for manufacturing a large number of substance use in everyday life में, हम डेली यूज रोज़मर्रा की जो लाइफ उसमें हम यूज़ करते हैं, इंडस्ट्री में हम इसका यूज़ करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए Product of coal tar is use for making synthetic fibre, जो इसके प्रोडक्ट हैं कोल तार के, सिंथेटिक फाइबर बनाने में यूज़ करते हैं बेटा इसको, ड्रग बनाने में, मेडिसिन बनाने में यूज़ करते हैं, प्लास्टिक बनाने में यूज़ करते हैं, सिंथेटिक डाइज, डाइज होते हैं जो मैन मेड डाइज होती है उनको बनाने में यूज़ करते हैं, परफ्यूम बनाने में यूज़ करते हैं बेटा, पेंट्स बनाने में यूज़ करते हैं, और अपने फोटोग्राफिक जो मटेरियल होते हैं, फोटोग्राफिक जो लैब होते हैं, फ़ोटो हम लेते हैं जो उस मटेरियल होता है जो उसमें इसको यूज़ करते हैं, और रूफिंग, रूफिंग मटेरियल में हम इसको बेटा यूज़ करते हैं कोल तार का। ठीक है बेटा। अब क्या है कि coal tar has been traditional use for metalling the road, अपने रोड पे यूज़ करने, यूज़ करते हैं कोल तार का। ठीक है बेटा। अब क्या है बेटा, नंबर थ्री है इस कोक। कोक क्या होता है बेटा, कोक जो इसका थर्ड जो प्रोडक्ट है कोल का, वो थर्ड प्रोडक्ट क्या है हमारा, वो है coke. Coke is a tough, tough means कठोर, एंड पोरस, पोरस बोलते हैं बेटा एक तरीके से झरझरा टाइप का होता है। ठीक है, ब्लैक सॉलिड सब्सटेंस होता है, ये काला कठोर सब्सटेंस होता है, पदार्थ होता है। ठीक है, फिर क्या है कि अब जो कोक है इसको भी बेटा हम आ, क्या करते हैं कि हीट करने पर इसको ऑब्टेन करते हैं in the absence of air. इसको भी हम हीट करते हैं, हीट जो कोल है उसको हीट करने पर इसको हम कोक को प्रिपेयर करते हैं, किसकी एब्सेंट में, एयर की एब्सेंट में। अब जब बेटा इसको क्या है कि जो कोल है ये मोस्ट कोक है जो हमारा मोस्ट, ये क्या है कि coal means volatile constitute, volatile constitute मतलब इसके घटक, अस्थिर घटक होते हैं, वोलेटाइल मतलब अस्थिर घटक, और कॉन्स्टिट्यूट कहते हैं, कॉन्स्टिट्यूट कहते हैं बेटा हम घटक होते हैं कोक। ठीक है, कोक जो होता है, अब कोक है जो बेटा प्योर फॉर्म है, शुद्ध फॉर्म होती है किसकी, कार्बन की, और इसमें it is the ninety, ninety eight percent carbon होता है। ठीक है, कितना, नाइन्टी एट परसेंट कार्बन होता है। और इसको जो हम यूज करते हैं बेटा मैन्युफैक्चरिंग ऑफ स्टील में यूज करते हैं, एज ए ईंधन यूज करते हैं। और ये क्या है कि जो कोक है हमारी बेटर होती है कोल से, कोल से क्यों, क्योंकि it produce more heat, और ये बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करती है ऑन बर्निंग, जब हम इसको गर्म करते हैं, then equal amount of coal, जितनी हम कोल जलाते हैं उससे अच्छी, मतलब ज़्यादा ये हीट प्रोड्यूस करती है। ठीक है बेटा, और ये है, और coke burn without producing any smoke, और जो कोक है बर्न होता है और मतलब कोई स्मोक, कोई इसमें धुआं वगैरह इसमें प्रोड्यूस नहीं होता। ठीक है बेटा, तो ये है बेटा हमारे कोक। तो दी, ये three, these are three product, number one coal gas, coal tar and coke. These three product of coal are called product of the coal. Number one coal gas, coal tar और कोक। अब कैसे कैसे बेटा, अ, हमें ऑब्टेन करते हैं वो मैंने आपको बता दिया। तो ये टॉपिक था आपका product of coal. Next topic है बेटा आपका पेट्रोलियम।
और नेचुरल गैस और पेट्रोकेमिकल, ये थ्री बच रहे हैं, इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ओके, thank you बेटा, have a nice day.